कि यहां पर आप देख सकते हो कि जैसे जैसे टाइम बीटता गया वैसे वैसे कंपनी ने अपने मॉडल्स और और एंजिन में काफी सारे चेंजिस करते करते नहीं नहीं मॉडल लांच किया है लेकिन जीप का एक यह है कि वो अनली एस्यूवी कार ही बनाती है वो ना तो सेडान और ना तो हैच्बेक कार बनाती है यहां पर आप देख सकते हो कि स्पीडोमेटर और टेकोमेटर के बीच में एक डिचिटल छोटा सा स्क्रीन दिया गया है जिसमें आप काफी सारी इंफोर्मेशन देख सकते हो जीप कमपस में आपको दो तरक के एंजिन मिलेंगे एक पैटरोल और दूसरा डिजल एंजिन पैटरोल एंजिन आपको 1400 सिसी का मिलेगा और डिजल एंजिन आपको 2000 सिसी का मिलेगा पैटरोल और डिजल दोनों में आपको आटमेटिक और मैन्यूल ट्रांसमेशन मिल सकता ह यह जो आप देख रहे हो पैट्रोल मैन्यूल वाला मॉडल वो जीप कमपस का सबसे बेजिक मॉडल है यह जो बेजिक मॉडल है इसमें आपको आडियो सिस्टम टस्क्रीन नहीं मिलेगा वो आपको नॉर्मल वाला ही मिलेगा यहां पर आप देख सकते हो कि जो प्लास्टिक और लेधर की क्वालिटी है हो काफी प्रीमियम है प्लास्टिक प्लास्टिक यह वाला फीचर्स साइद आपने पहले नहीं देखा होगा यहां पर जो पेट्रोल टेंक ओपन करने का कोई लॉकेंड की वाला आप्शन नहीं है सिम्पल पूश करो और ओपन हो जाएगा दूसरी बात यह कि जैसे ही पेट्रोल पंप वाल अपना नोजल पेट्रोल टेंक के अंडर डालेगा तो आटोमेटिक ओपन हो जाता है कोई कैप अगेरा नहीं है जालेगा नहीं है झाल झाल यह गाइस थैंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब